Afghanistan अमेरिका समर्थित Afghan सरकार के गिरने और राष्ट्रपति घानी के देश छोड़कर भाग जाने के बाद तालिबान ने Afghanistan में पावर अपनी हाथ कर ली है। दो दशक के उस अभियान का अभूतपूर्व समाप्त करना जिसमें अमेरिका और उसके सहयोगियों ने युद्ध से तबाह राष्ट्र को बदलने की कोशिश की थी। एक Facebook पोस्ट में घानी ने कहा कि तालिबान के साथ संघर्ष से बचने के लिए उन्होंने देश छोड़ दिया है, जिससे काबुल के लाखों निवासियों को खतरा होगा। रूस की सरकार समाचार एजेंसी रिया नोवोस्ती ने बताया है कि वह कथित तौर पर काबुल से चार गाड़ी और कैश से भरा एक हेलीकॉप्टर लेकर भाग गया था। इसके बाद कम से कम सात लोग जो Afghanistan में तालिबान शासन से बचने के लिए जो चिपके रहे यूएस एयरफोर्स प्लेन में, वो लोग 16 अगस्त में काबुल एयरपोर्ट पर एक हाथापाई में मारे गए, क्योंकि सैकड़ों लोग तले हुए थे बोर्ड फ्लाइट्स के लिए बेकरार होकर Afghanistan से बाहर निकल पाने के लिए। इसमें तीन Afghan नेशनल शामिल थे जो कथित तौर पर आसमान से गिरकर मारे गए थे, क्योंकि वो देश से भागने की अपनी कोशिश में नाकामयाब रहे थे। Afghanistan सिविल एविएशन अथॉरिटी ने एक बयान में कहा कि हमीद करजई इंटरनेशनल एयरपोर्ट में सभी कमर्शियल फ्लाइट्स को उड़ाने में निलंबित जो कि सस्पेंड कर दी गई है। इस बीच अमेरिका राष्ट्रपति जो बिडेन ने तालिबान को चेतावनी दी है कि अगर वह अमेरिका कर्मियों पर हमला करता है या Afghanistan में उनके अभियान को बंधित करता है तो अमेरिका की ओर से त्वरित और जोरदार प्रतिक्रिया दी जाएगी। इससे पहले 15 अगस्त को तालिबान की राजनीतिक ऑफिस के प्रवक्ता स्पोकमैन ने अल जजीरा टीवी को बताया कि Afghanistan में युद्ध समाप्त हो गया है और ऐसे प्रकार का रूल्स और प्रशासन जल्द ही स्पष्ट हो जाएगा। इस सिचुएशन पर बोलते हुए United Nation Secretary General Antonio Guterres ने कहा है कि वह Afghanistan की सृष्टि के बारे में गहराई रूप से चिंतित है और तालिबान से अत्यधिक कंट्रोल बरतने का रिक्वेस्ट किया।